दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपने तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट बॉक्स में जरूर पोचे आज की सबसे पहले कबर बिहार में उनलोक शुरू कही आने जाने के लिए अब इपास की जरूरत नहीं जाने और कौन सी पाबंद्य हटी किन बातों पर अभी भी रहेगी रो जिहां बिहार में बुद्वार यानि आज से उनलोक वन की सुरूरात हो रही है राज सरकार ने लोगडाउन हटा लिया है साम साथ बज़े तक नेजी सारवजनिक वहानों और पेदल आवागमन के अनुमती दी गई है इसके साथ ही नाइट करपू का एलान भी किया गया है जो साम साथ से सुबह पाँच बज़े तक रहेगी लेकिन अभी भी कई पाबंद्या रहेगी स्कूल, कॉलेज, सभी धार्मी किस्तल, सिनिमा हॉल, सौपिंग मॉल, क्लब, सिमिंग पूल, स्टेडियम, जीम, पार्क एवं ओध्यान बंद्रेंगे सेक्चनिक संस्तानों दुआरा ओलाइन पढ़ाई की जा सकेगी दुकान के खुलने के समय में और छूड़ दी गई है अब साम पांच बज़े तक दुकाने खुल सकेगी नीजी दब्तर भी खुलेंगे सरकारे और नीजी दब्तर पचास परतिसत उपस्टिती के साथ साम चार बज़े तक खुल सकेगे साथ आपको विस्तार से बता दे कि आज से सुब़ चो बज़े से साम पांच बज़े तक दुकाने खुलेगे इनमे रासन, फल, सबजी, मांस, मचली, पीडियास, आदी, खायद, सामागरी और क्रिसी सम्मन्दित दुकाने प्रदी दिन खुलेगी आजनी दुकाने एक दिन बीच करके खुलेगी, कौन से समों की दुकाने किस दिन खुलेगी यहाँ, सम्मन्दित जिलादे का रित्ताई करेंगे सभी सरकारी और निजिक कार्यालाई 50 परतिसत उपसिती के साथ साम 4 बज़े तक ही खुलेंगे सरकारिक कार्याले में आंगतुकों का परविश वर्जित रहेगा आवजसेक सिवाव से समनित कार्याले अथावत काम करेंगे वह नियाएक प्रससन के सम्मन में उच नियाले द्वरा लिया गया निन्ने प्रभावी होगा साथ आपको बता दे कि नेजी वहान वसारवजनिक परवहन में अब कोई भी आजा सकेगा इसके लिए अब इपास की जोरत नहीं पड़ेगी नाइट करप्यू की अवदी साम साथ से सुब़ पाँच बजे तक छोड़ कर नेजी वहानों के परिचलन और पेदल आवागमन पर कोई प्रतिबन नहीं होगा अगली बड़े कबर बिहार में मुक्या सरपंज का पावर नहीं होगा सीज परामार समिती के स्ट्रेक्चर पर नितिस केविंडेट ने लगाई मुहार जिया बिहार में पंचायत चुनाव ना होने के बाद भी मुक्या सरपंज और जिला परिसाद सही तमाम जन परतिनिद्यों का पावर बरकरा रहेगा यहां फैसला बिहार के केबिनेट बेटक में लिया गिया है पंचायती राज बिभाग ने इस समन में नॉटिपिकेशन में जारी कर दिया है विभाग ने कहा कि पंचाइद में परामर समीती के एदक मुख्या ही होंगे अगली बड़ी कवर बिहार अनलोक होने के बाद भी साधी में नहीं मनेगा जसने, इसकूल कोलेज अभी जुलाई तक रहेंगे बंद, जी हाँ अनलोक वान की जारी की गई नए गाइडलाइन में साधी और सिक्चन संस्तानों के लिए बंदी से बरकरा रखी गई है, यानि की बिवा में अभी भी 20 बंद रहेंगे, इस दोरान परिक्चाई भी नहीं ले जाएगे, ओलाइन सिक्चन कारी चलते रहेंगे, वहीं सुत्रो से मिले जानकारे के अनुसार, इसकूल, कोलेज और सवी सिक्चन संस्तान जुलाई तक बंद रहेंगे, अगली बड़ी कबर, कोरोना से जान गवाने वालों के परिवार को मिलेंगे चार लाक रुपे, केविनेट ने दी मंजूरी, जिहां बिहार में कोरोना से जान गवाने वालों के परिजन को चार लाक रुपे के अनुगरा रासी दी जाएगी, केविनेट ने मंगलवार को इसे मंजूरी दे दी है, अगली बड़ी कबर बिहार चमकी बुखार के बढ़ते प्रभाहव के बीच सरकार का बड़ा फैसला अब इन जीलों में दर्पन डेली हैप से हाजरी लगाएंगे डेक्टर जी हाँ बिहार में चमके बुखार के बड़ते प्रकोप के बीच बिहार सरकार ने बड़ा फैसला किया है सरकार ने EAS प्रभावी जीले के स्वास्त संसानों में 24 गंटे स्वास्त स्वा प्रादान किया जाना अतनती आवसिक किया है ताकि उक्त रोक से ग्रासित मरेजों को स सवास्त सेवा उबलब्द कराये जा सके अब अनुमंडिल्य अस्पटाल रिफरल अस्पटाल समोधाइक स्वास्त केंद्र एवं प्राथमिक स्वास्त केंद्र के प्रभारिची किस्प दाधिकारी को पस्तिती सुब़ा पांच बजे से छे बजे तक दरपन-डेली एप के मा मड़ी समस्ति पूर सिवर दरवंगा और सिवान जिला चमकी बुखार से सबसे ज़्यादा परवायत माना जाता है। इसके साथ आपको बताते चले की केंद्र की मोधी सरकार के फैसले से बिहार के आट कड़ोर 70 लाख लोगों को 5 किलो अनाज दिवाली तक मुप्त में दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर केंद्र सरकार ने प्रावेड अस्पतालों के लिए तै किये वेक्सिन के दाम अगर आप किसी प्रावेड अस्पिटल में को वेक्सिन लेते हैं तो आपको 780 रुपय देने होंगे। को वेक्सिन के लिए 410 और रुसी वेक्सिन स्पूतनिक वी के लिए 1145 रुपय खर्च करने होंगे। आपको बता दे कि इसमें परतिसत जेश्टी के साथ 7500 रुपय का सर्विस चार्ज भी लगेगा। इसके साथ ये आपकी जानकारी के लिए बता दे कि वेक्सिन निर्माताओ दुआरा वर्तमान में गोसित किमोतों के अधार पर किंद्रे स्वास्त मंत्राला ने निजी अस्पतालों के लिए वेक्सिन के दामते किये हैं। अगली बड़ी कबर बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले मात्र 711 कोरोना के नई मरेज सुपोल में सबसे ज़्यादा 66 संकरमित मिले। जिया बिहार में कोरोना के रबतार कापी धीमी हो गई है। स्वास्त विवाग की और इस जारी ताजा आकड़े के मुताविक पिछले 24 घंटे में राज में कोरोना के मात्र 711 केस मिले हैं। इसके साथ ही पूरे बिहार में एक्टिव केसों के सेंगा घट कर 7897 तक पहुच गया है। अलाकि नए केस मिलने के मामले में राज़ानी पटना दूसरी नमबर पहर है। सबसे पहले पायदान पर सुपोल जिला है जाच्यासट नए केस मिले हैं। जबकि दूसरी नमबर पर पटना में 65 नए मरिज मिले हैं। अगली बड़ी खबर बिहार में आज से आंधीत उपान के साथ 12 की समभावना मौसम विवाग ने जारी किया यलो अलर्ट। चमपारन सिवान सारन पूर्वी चमपारन गोपाल गंज के कुछ हिस्सों में बादल गजन के साथ आनित उपान आएगा उत्तर मजद बिहार की सितामड़ी मदवनी मुझपरपूर दर्बंगा वैसाली सिवर और समस्तिपूर में भी यही सिति रहेगी इसके अलावा जुन तक यलो अलर्ट जारी किया गया है पाटना सहित बिविन जिलो में इस दोरान 30 से 40 किलोमेटर के रफ्तार से हवा चलने की समावना जाहिर की गई है अगली बड़ी कबर पटना के पाटली पोत्रे स्पोर्ट कॉम्पलेक्स और पाटली पोत्र असोक में आज से 24 घंटे वैक्सनेशन कराना होगा प्री रेजिस्ट्रेस्ट जिया पाटना में दो सेंटर पर अब 24 घंटे में किसी भी वक्त कोरोना की वैक्सन लगवाई जा स सकती है यह सेंटर सब्ता की सातों दिन खुले रहेंगे यहां तीन सिप्ट में डाक्टर और स्वास्त कर्मी तैनात रहेंगे दोपार के बाद करीब 4 बजे इसका उद्गाटन कल हो गया है आपको बदा दे कि इन दोनों सेंटर पर वर्तमान में रोजाना करी 500 लोगों को वेक्सिल लगाने का लच रखा गिया है इसे आने वाले दिनों में बढ़ाया जा सकता है यहां 18 से 44 आयो वर्ग और 45 प्लस आयो वर्गों को वेक्सिल लगाये जाएगी होटल पाटली पूत्र असोक और पाटली पूत्र इस्पोर्ट कॉम्पलेक्स में 18 से 44 आयो के लोगो मजाग बन गया है जिया 64 रिजल्ट को लेकर निता प्रतिपाउच तेजस्वी यादव ने नितिस सरकार को घरने का काम किया है कटप मार्क्स को लेकर तेजस्वी ने सरकार पर सवाल भी कड़े किये हैं तेजस्वी का रोपिकी इस परिक्षा में आरक्षित और अनारक्ष वर्ग का कटप मार्क्स बराबर किया गया है तेजस्वी ने कहा कि बिहार में रिजर्वसन अब मजाग बन गया है गोरतला वेकर एवार को बिपकी 64 परिक्षा का फाइनल रिजल्ट यारी हुआ है इस परिक्षा से बिहार को 1454 अधिकारी मिले है जिसमें आरक्षित यानि बीसी को भी पांसो पैदी संक दिया गया है बिपेसी के द्वारा छोज उनको यह रिजल्ट जारे किया गया है जिसे लेकर तेजस्वी आदावब सरकार पर सवाल उठा रहे हैं वह अगली बड़ी कवर बिपेसी परिचा में जामिया का जलवा सोलच आतरों ने मारे बाजी डिएसपी और एच्डियम बन कर करेंगे समाज की सिवा बिहार लोग सिवा आयोक की 64वा संयुध परतीयोगिता परिच्षा में जामिया मिल्लीया इसलिमिया की आवसय कोचेंग अकादमी यानि की आर स्ये की सोलच चात्रोंने बाजी मारे है हर बार की तरह इस बार भी आर स्ये की चात्रोंने अपना जलवा बरकरा रखा है जामिया RCA के प्रवारे मुहम्मद तारिक ने बताये कि बिहार प्रसासनिक सिवा पास करने वाले सोलो चात्रों में दस लड़के हैं जबकि छे लड़किया ने यह परिक्चा पास की है पिछली बार 12 चात्रों का चैन हुआ था अगली बड़ी कवर टीपल आईटी भागलपूर में M.Tech के सिलिबस को मंजोरी जिहां भागलपूर टीपल आईटी में इसी सत्र से M.Tech और PhD की पढ़ाई शुरू होनी है इससे पले M.Tech के सिलिबस को मंजोरी मिल गई है इसी सिलिबस के अधार पर Electronics and Communication Engineering, Computer Science, Event Engineering, Mechatronics and Engineering की पढ लाइन बेठक हुई, इसमें बारी-बारी से तिनों विवाग के सिलेवेस को मंजूरी दी गई। अगली बड़ी कबर बिहार सिख्चा विवाग का बड़ा पैसला प्रारमिक सिख्चकों को दो दिन में वेतन देने का आदिस जी हाँ सिक्चा विवाग के बिहार सिक्चा परियोजना परिशत ने राज भर में समगर सिक्चा अंतरगत कारेरत परारमिक सिक्चो के मैं मा के वेतन के रासी जीलो को भेज दी है साथ यादिस दिया के दो दिनों में सिक्चो का वेतन भुगतान कर दे बीएपी के राज परियोजना निदेसक संजे सिंग ने मंगरवार को सबी 38 जिलों को 882 करोड 33,55,332 रुपय मुहाया कराए है उन्होंने जिला सिक्चा पदादी कारियों को वेज़े पत्र में सपष्ट किया कि उपलब कराएगे रासी से दो दिन के अंदर समगर सिक्चा के सिक्चकों का वेतन मुपतान कर राज मुख्याले को सुचित करे और अंद की सबसे बड़ी कबर 13 जोन से चलेगी सहरसा आनंद बिहार स्पेसल ट्रेन फिर से सुरू की गई 14 ट्रेने 11 से 19 जून तक कैंसिल रहेगी बोमनेसर नई दिल्ली के बेच तीन जोडी ट्रेने जिहां पैसेंजर की सुविदाओ का क्याल रखते हुए रेलिवे ने 13 जोन से सहरसा और आनंद बिहार टर्मिनल के बेच स्पेसल ट्रेन चलाने का फैसला लिया है या स्पेसल ट्रेन सहरसा से आनंद बिहार टर्मिनल के बेच हर रईवार वा गुरुवार को जबकि आनंद लखनों के साथ ही केपिटल एक्सप्रेस और पटना बांदरा एक्सप्रेस भी सामिन है पूरू मैद रेलवे के स्टेशन से होकर भूवनेसर से नहीं दिल्ली की बीच चलने वाले तीन जोड़ी स्पेसल टेनों को 11 से 19 जुन तक केंसिल कर दिया गिया है आज के लिए आपका